विचार दे रहा है मेरे बारे में, इसमें कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि हर इंसान स्वतंत्र है अपने विचार देने के लिए। इसमें ऐसा हमको नेगेटिव होने की ज़रूरत नहीं होती है।
मतलब जानबूझ के वीडियो खराब करने से मतलब होता है।
अरे कोई बात नहीं,
साइड से भी तो जा सकते थे।
अरे कोई बात नहीं, कोई कंफ्यूज या फिर नेगेटिव होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये क्लिप कुछ दिन पहले की है, जब मैं मुक्ता जी के साथ हमारी एक वीडियो शूट चल रही थी। तो दोस्तों हुआ क्या, ये कुछ लड़के थे, आप लोग देख सकते हो, ज़्यादा बड़ी उम्र है नहीं, ये पंद्रह सोलह के आसपास इनकी उम्र है। और इन्होंने जब देखा ना कि मैं और मुक्ता जी वीडियो बना रहे हैं और ख़ासकर मेरे साथ एक लड़की बैठी हुई है, तो इन्होंने जो जोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। दूर खड़े हुए थे ये, सिर्फ इस चीज़ को देखकर कि हम वीडियो बना रहे हैं। देखो दोस्तों कितनी घटिया मानसिकता है। ये वीडियो को आप पूरा सुनना, आपको कितना कुछ समझ आएगा ह्यूमन साइकोलॉजी के बारे में, और ये भी समझ आएगा कि अगर कोई नेगेटिव पीपल आते हैं ज़िंदगी में, उनको हमें कैसे डील करना होता है। तो दोस्तों मैंने इग्नोर किया, हम वीडियो बनाते रहे। और फिर क्या हुआ दोस्तों, जब इनको लगा ना कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, फिर आए, देखो आप क्लिप में देख रहे हो कि पीछे बहुत ग्राउंड खाली पड़ा हुआ है। ऐसा भी नहीं है कि चलो छोटी जगह है और कोई रास्ता नहीं, हम रास्ते के बीच भी नहीं बैठे हुए थे, बहुत बड़ी पार्क थी, पीछे बहुत रास्ता था, फिर भी ये जानबूझकर वीडियो में आ रहे हैं। तो ये बहुत बहुत ही ज़्यादा घटिया मानसिकता है। यानी कि होता क्या दोस्तों, इस संसार में ऐसे ही लोग होते हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी भरी होती है। इस संसार का नियम है, हमारे भीतर जो होता है हम वही बांटते हैं। तो ये भी जिस भी परिवार के हैं, तो इससे देखो आपको समझ आ रहा है कि इनका फैमिली बैकग्राउंड भी कैसा रहा होगा, क्योंकि ज़्यादा बड़ी उम्र तो है नहीं, पंद्रह सोलह साल की उम्र है। तो इनके संस्कार आप देख सकते हो कि इनको कैसे संस्कार मिले होंगे। अगर आप अभिभावक हैं, जब आपके घर में बच्चे हैं, तो इस वीडियो से पहली शिक्षा तो आपको ये है कि आपके घर में जो भी बच्चे हैं ना, उनको सही संस्कार दीजिए। गलत संस्कार जब दिए जाते हैं तो ऐसे ही फिर लोग आगे जाके खुद भी नेगेटिव होते हैं और दूसरों की ज़िंदगी में भी नेगेटिविटी फैलाने का काम करते हैं। इसके बाद क्या हुआ, इन्होंने जब पीछे से, फिर भी देखो मैं तो शांत स्वभाव का हूँ, मैं बैठा रहा, मुक्ता जी को बुरा लगा, आप वीडियो में देख रहे हो, तो मुक्ता जी ने कहा आप नहीं तो मैं इनको बोल देती हूँ। मैंने कहा कोई बात नहीं, शांत बैठे रहो। फिर दोस्तों हमारे पास एक कुत्ता बैठा हुआ था, ये पास में चेयर, जो सीमेंट की चेयर होती है वो लगी हुई थी। इन्होंने उस कुत्ते को बुलाया और उनको जो जो से पीटना शुरू कर दिया। कंफ्यूज या फिर नेगेटिव होने की जरूरत नहीं है। तो देखो कुत्ते को नुकसान कर रहे हो, वो कुछ नहीं कह रहा था, हमारे पास प्रेम से बैठा हुआ था वो, पास में उसको बुलाया और चप्पलों से उसको पीटना शुरू कर दिया। देखिए दोस्तों कितनी घटिया ये मानसिकता है ना, यानी कि दूसरे को डिस्टर्बेंस करना है, उनको पता नहीं क्या सेटिस्फेक्शन मिल रही थी ऐसा काम करके। फिर भी मैंने इग्नोर किया, कोई बात नहीं। अब फिर ये पास बैठे रहे और ऐसे कमेंट पास कर रहे हैं कि हम वीडियो बनवा देंगे ऐसे ऐसे, जाने कि देखो दोस्तों मेरे को ना बड़ा ही अजीब फील हुआ। चलो बड़ी उम्र होती तो थोड़ा सा मान लेते कि जवानी ऐसे ऐसे थोड़ा सा लगता है, बट उम्र देखो आप पंद्रह सोलह साल इनकी उम्र है और देखो कितनी घटिया हरकतें कर रहे हैं ये।
तो मुक्ता जी को बुरा लग रहा था, मैं शांत बैठा रहा, कोई बात नहीं, अपने आप चुप हो जाएंगे। देखिए दोस्तों, मेरा स्वभाव है अगर कोई नेगेटिव हो, क्योंकि मैं घूमता फिरते रहता हूँ, ये घटिया लोग ऐसे हर जगह मिलते हैं, तुरंत किसी के ऊपर ऐसे नहीं हो जाना चाहिए। उससे क्या दोस्तों, जहाँ तक नेगेटिविटी को अवॉइड कर सकते हैं अवॉइड करना चाहिए। मैंने अवॉइड किया। तो कुछ समय बाद ये चले गए वहाँ से। तो मुक्ता जी को मैंने समझाया, देखो आप ना साइकोलॉजी, घटिया लोगों की साइकोलॉजी समझने की कोशिश करो। वो चाह क्या रहे थे, मेरे से तो नहीं बट आपसे ज़रूर वो अटेंशन चाह रहे थे। मान लो मैंने कहा देखो मैं जवाब नहीं दे रहा, मुक्ता जी बोले मैं दे देती हूँ। मैंने कहा ये तो यही तो उनका मिशन था ना, वो आपसे सिर्फ अटेंशन चाह रहे थे। हमने बिल्कुल भी आ, उसको उनको रिस्पॉन्ड नहीं किया। यही दोस्तों उनकी सबसे बड़ी हार थी। वो चाह क्या रहे थे कि हम हम इनको डिस्टर्ब करेंगे और इनका ध्यान हमारे ऊपर जाए। मैंने उनको कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं किया, ऐसा रहा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। इससे ना देखो, वो एक गीता में भी श्री कृष्ण जी ने कहा है कि पापी को जब फिर घमंडी को उसका घमंड ही मार देता है, जब नेगेटिव लोगों को उनकी नेगेटिविटी ही दुख देती है। यहाँ हुआ क्या दोस्तों, मैं तो साइकोलॉजी समझता हूँ। यहाँ से दोस्तों उनको बड़ा ही अजीब फील होने लगा। मैं उनको देख रहा था कि हम इनको डिस्टर्ब कर रहे हैं, इनको कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा, हम आराम से अपनी वीडियोस बनाते रहे, मैं शांत रहा, मेरे कोई एक्सप्रेशन भी चेंज हुए, आप वीडियो में देख रहे होगे। ऐसे लोगों की मानसिकता समझने की कोशिश करें। अब वो चाह क्या रहे थे एग्जैक्टली, वो चाह रहे थे कि हम डिस्टर्ब करें और ये कुछ ना कुछ बोलें। अगर हम उनके ऊपर ध्यान देते ना तो उनका घमंड और फलित होता कि देखो हमारा मिशन सक्सेस हो गया, चाहिए रहे थे। और साथ में मुक्ता जी बैठे हुए थे, खासकर उनका मिशन यही था कि हमसे कुछ बोले। मैंने कुछ भी नहीं कहा, मैंने कहा शांत रहो। देखो यहाँ से एक चीज़ और सीख सकते हो आपकी ज़िंदगी में चाहे कोई भी दिक्कत हो ना, अगर हम शांत रह के कूल माइंड से उसको सोचें तो हर समस्या का निदान मिल सकता है, हर समस्या से हम बाहर आ जाते हैं। हाँ, वहाँ पे अगर गुस्से में आ जाता या फिर मुक्ता जी कुछ बोल देते, बड़े खुश हो जाते हैं ना, फिर वो बातें करके देखो आज तो मजा आ गया ऐसे ऐसे। बट मैंने उनका मिशन सफल नहीं होने दिया, मैं शांत बैठा रहा आराम से, हमने कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं किया। तो दोस्तों इस वीडियो को शेयर करना ताकि अगर आपके आसपास कोई है ऐसा है जो इस उम्र में है, ताकि उसको प्रेरणा मिले कि नहीं मुझे ऐसे घटिया लोग नहीं बनना है, मुझे एक अच्छी पर्सनैलिटी का मालिक बनना है। अगर आप एक अभिभावक हैं, आपका कोई छोटा भाई है, तो उन उसको भी आप वीडियो शेयर करें ताकि ऐसी बातें समझ आएं। क्योंकि दोस्तों ये उम्र होती है ना, ये बड़ी ही अजीब उम्र होती है, इसमें अगर व्यक्ति को सही दिशा दी जाए, सही विचार दिए जाए तो उसकी पर्सनैलिटी बहुत अच्छी हो सकती है। वहीं पर जैसे कि आज के गाने ऐसे हैं, आज की मूवीज ऐसी हैं, उनके इफेक्ट पड़ता है, विचार जैसे दिए जाएंगे वैसे इंसान बन जाएगा। हाँ दोस्तों, यहाँ पे एक बात और भी है कि ऐसा भी नहीं है कि आप हमेशा सहन ही करें, हाँ थोड़ा विवेक का प्रयोग करें। अगर आपको लगता है ना कि नहीं ये हद से ज़्यादा हो रहा है तो दोस्तों जवाब भी जरूर दें, बट यहाँ तक हो सकता है चीज़ों को, लड़ाई झगड़े को या फिर ऐसी चीज़ों को अवॉइड करने का प्रयास करें। और देखो दोस्तों, इस क्लिप को ध्यान से देखना जो मैंने इस वीडियो में डाली है, उसमें उनकी बॉडी लैंग्वेज देखना आप, जैसे कि वो होते हैं ना मूवीज को देख के एक वो फुकरापंती आ जाती है, हवा में इंसान आ जाता है ना, या फिर एक वो गुंडे वाला भाव आ जाता है। उसमें से एक लड़का तो ऐसे बाहों को फोल्ड करता हुआ जा रहा है, उसके हाथ में देखना आप गुलाब का फूल है, वो पास में ही फूल लगे तो उसको तोड़ा उन्होंने, है ना। तो दोस्तों ये सारी हरकतें जिनकी मानसिकता घटिया होती है वो ऐसी हरकतें करते हैं। तो दोस्तों कमेंट करके बताना आप अपने विचार, आप वीडियो को शेयर जरूर करना, हो सकता है मे भी ये वीडियो भी ये है उनके परिवार तक पहुंचे और मे भी हो सकता है कि उनकी जीवन में कुछ परिवर्तन आए। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।